हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। तो दोस्तों कल से ओपन होने वाला है कौन सा IPO, AKUMS drugs and pharmaceutical. जी हाँ, कल से इस आईपीओ की ओपनिंग होने वाली है। 30 जुलाई से ये 1 अगस्त तक आईपीओ खुला रहेगा। ये बात ध्यान रखिएगा, आज ट्वेंटी नाइन्थ है और दोस्तों आज इस आईपीओ की एंकर बुक निकल कर आएगी। एंकर इन्वेस्टर्स हमको पता लगेंगे कौन कौन से एंकर इन्वेस्टर्स हैं जिनके द्वारा बेसिकली इस इशू में पैसा डाला गया है। दो रुपये पर शेयर की दोस्तों इस आई आईपीओ की वैल्यू है, फेस वैल्यू है, मतलब प्राइस बैंड तो कंपनी ने रखा है six hundred and forty six six hundred and seventy nine rupees per share का। ट्वेंटी टू शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर one thousand eight hundred fifty six crore का इशू है, जिसमें से फ्रेश इशू है सिक्स हंड्रेड एंड एटी करोड़ का और बचाओ बाकी का ऑफर फॉर सेल है करीबन one thousand one hundred seventy six crore का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए करीबन सिक्सटी फोर रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट भी रखा है और B S E N S E दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ दिखेगा। तो नो डाउट एक इंपॉर्टेंट I P O, but किस तरीके से करता है, कितना बढ़िया करता है, ये तो डेफिनेटली आने वाले दिन बताएंगे। आज ज़रूर दोस्तों इस आईपीओ की एंकर बुक का वेट रहेगा, क्योंकि एंकर बुक में हमको पता लगे कौन कौन से नाम है जो बेसिकली इसके अंदर आते हुए दिखे हैं, बड़े नाम कौन कौन से हैं, ये देखने वाली बात काफ़ी दिलचस्प होगी। तो let's see क्या होता है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं CEIGALL India IPO से। सो ये आईपीओ आपको पता ही है फर्स्ट ऑफ अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक ओपन रहेगा। अब सारी डिटेल्स आउट कर दी गई है। पाँच रुपये की फेस वैल्यू है, थ्री हंड्रेड एंड एटी से फोर हंड्रेड एंड वन रुपीज़ का प्राइस बैंड तय किया गया है। यहाँ पर ज़रूर देखिए लॉट साइज़ नहीं लिखा हुआ है, बट मैं आपको बताता हूँ लॉट एक लॉट के अंदर बेसिकली थर्टी सेवन शेयर्स हमको मिलते हुए नजर आएंगे। बाकी दोस्तों इशू का साइज़ जो है वो करीबन one thousand two hundred and fifty two crore का है, जिसमें से 684 करोड़ का फ्रेश इशू है और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल है 568.41 करोड़ का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रखा है थर्टी एट रुपीज़ पर शेयर का और B S E N S E दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ दिखेगा। बाकी इसके अंदर 50% रिजर्वेशन है क्यू आई बी कैटेगरी के लिए, 35% रिजर्वेशन है रिटेल कैटेगरी के लिए और 15% रिजर्वेशन है एच एन आई कैटेगरी के लिए। तो नो डाउट दोस्तों ये भी एक इंटरेस्टिंग आईपीओ रहेगा जो 1 अगस्त से ओपन होगा। इस आईपीओ की anchor book thirty first of July को हमको पता चलेगी। तो ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन कौन से वहां पर भी नाम निकल कर आते हैं, because ये अपने आप में एक अच्छी कंपनी है, one of the fastest growing infrastructure companies में से एक है। सो नो डाउट दोस्तों देखते हैं यहाँ पर आगे क्या डिटेल्स निकल कर आती है। Then दोस्तों जो इशू आता है वो है Ola electric. Ola electric IPO open होने वाला है from second August to six of August. इसकी भी सारी डिटेल्स आउट कर दी गई है। दस रुपये की फेस वैल्यू है, सेवेंटी टू से सेवेंटी सिक्स का प्राइस बैंड रखा गया है। ये आपको मैं कह सकता हूँ कि प्राइस बैंड बहुत सही रखा गया है। ये साफ कह सकता हूँ कि देखिए इन्वेस्टर्स के बारे में एटलीस्ट सोचा गया है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। क्यों कह रहा हूँ मैं ऐसा, because जो दोस्तों कंपनी ने जिन वैल्यूएशंस पे कह सकता हूँ यहाँ पर पहले पैसे उठाए थे या फिर जिन वैल्यूएशंस पे कंपनी ने लास्ट राउंड किया था उससे भी नीचे कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है। जो न्यूज़ चला था वो अपने आप में देखिए कंफर्म होता हुआ दिखा जब कंपनी 72 से 76 का प्राइस बैंड लेकर आई है। ऑलमोस्ट हम 25% का डिस्काउंट कह सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर कंपनी ने एटलीस्ट सोचा है कि अगर हम सही वैल्यूएशन नहीं रखेंगे तो नो डाउट इशू को रिस्पॉन्स ना मिले, ये अपने आप में एक सबसे ख़राब सिचुएशन हो जाएगी। तो I think company ने उसके हिसाब से जो प्राइस बैंड है वो इस तरीके से रखा, वैल्यूएशंस जो है वो इन्वेस्टर्स के लिए एटलीस्ट हम कह सकते हैं कि थोड़ी सी आकर्षक रखी है। ऐसा भी नहीं है कि इसके अंदर सौ दो सौ परसेंट का मुनाफा हो जाए होने वाला है, ऑब्वियसली बात ऐसा नहीं है, बट नो डाउट एटलीस्ट लगता है कि थोड़ा बहुत मुनाफा हो जाए तो हो जाए। बाकी 195 का प्राइस बैंड है, 6145 करोड़ का इशू है, 5500 करोड़ का इस आईपीओ का फ्रेश इशू है, जिसमें से ऑफर फॉर सेल है 645 करोड़ का, यानी काफ़ी छोटा पोर्शन जो है वो ऑफर फॉर सेल का है, बाकी बड़ा पोर्शन 5500 करोड़ का फ्रेश इशू में हमको जाता हुआ दिखेगा। प्लस इसके अंदर अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय है तो कंपनी ने आपको एडिशनल सेवन रुपीज़ का और डिस्काउंट दिया है। सो इंटरेस्टिंग आईपीओ रहेगा OLA ELECTRIC का, B S E N S E दोनों पर लिस्ट होने वाला है। बट हाँ, 75% रिजर्वेशन इसमें क्यू आई बीज़ के लिए है, 10% रिटेल कैटेगरी के लिए है और एच एन आई के लिए 15% कैटेगरी जो है वो बेसिकली रखी गई है। अब दोस्तों ग्रे मार्केट में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक और अपडेट देता हूँ। तो दोस्तों BRAINBEES, जी हाँ BRAINBEES जो लोग नहीं जानते हैं, आपने नाम सुना होगा First Cry, right. First Cry basically अपना आईपीओ लेकर आने वाली है कब से? मिड ऑफ अगस्त, यानी ये एक्सपेक्टेशंस है कि 15 अगस्त तक उस आईपीओ की आपको ओपनिंग देखने को मिल जाएगी। हो सकता है कि थोड़े बहुत पहला मिल जाए या फिर हो सकता है कि थोड़े से लेट हो जाए, बट नो डाउट ये इशू ओपन होने जा रहा है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। तो नो डाउट एक और इंटरेस्टिंग इशू ऑलमोस्ट दोस्तों चार साढ़े चार हज़ार करोड़ का इशू रह सकता है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। सो ये एक अगला आईपीओ हो सकता है आफ्टर OLA ELECTRIC, हो सकता है कि इसके बीच में भी एक निकल कर आ जाए कोई और आईपीओ, बट नो डाउट अब बहुत सारे आईपीओ अगस्त के महीने में दोस्तों ओपन होते हुए दिखेंगे, इस तरह की एक्सपेक्टेशंस काफ़ी लार्जली है। अब दोस्तों बाकी आईपीओ जो ग्रे मार्केट पे बात कर लेते हैं, तो देखिए पिक्चर पोस्ट स्टूडियो एक एनएसई एसएमई इशू है जो ट्वेंटी फोर रुपीज़ का है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है, 18.72 करोड़ का इशू का साइज है। 2 अगस्त से दोस्तों ये इशू ओपन होगा, 6 अगस्त तक इशू ओपन रहने जा रहा है। नेक्स्ट आता है एफकॉम होल्डिंग्स, एक B S E S M E issue है जो करीबन एक सौ आठ रुपये का प्राइस बैंड के साथ आया है, 73.83 करोड़ का इशू का साइज है, कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है। 2 अगस्त से 6 अगस्त तक ये इशू भी ओपन रहेगा, कुल मिलाकर 73.83 करोड़ का इशू का साइज है। नेक्स्ट आता है OLA ELECTRIC, जिसकी ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं वैसे कल ही स्टार्ट हो गई थी और अब दोस्तों करीबन 15.79% हम देख सकते हैं OLA ELECTRIC की ग्रे मार्केट नजर आ रही है, राइट। कई जगह पे तो देखिए BRAINBEES की भी ग्रे मार्केट स्टार्ट हो गई है ऑलमोस्ट तीस रुपये के आसपास, बट क्योंकि प्राइस में निकल कर नहीं आया तो ज़्यादा कोई मैटर नहीं करता है, ग्रे मार्केट भले स्टार्ट हो भी गई हो तो। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है CEIGALL India। इसकी ग्रे मार्केट शुरुआत में काफ़ी बढ़िया थी, मतलब ऑलमोस्ट 34% थी, वहाँ से 22% पर आ चुकी है, तो ऑलमोस्ट हमको 12% का गिरावट ऑलरेडी ग्रे मार्केट में देखने को मिल गया है। बट देखते हैं होता क्या है, कभी करंटली 22% के आसपास का करंट जो प्रीमियम है वो बेसिकली इस इशू का चल रहा है। नेक्स्ट आता है धारीवाल कॉप, एक N S E S M E issue है जो दोस्तों ओपन होने वाला है कब से, 1 अगस्त से 5 अगस्त के बीच में। एक सौ छः रुपये का प्राइस बैंड है, जिसके सामने आप देख सकते हैं 15% का करंट प्रीमियम चल रहा है, 25 करोड़ का इशू का साइज है। सो लेट्स सी कितना बढ़िया ये कर पाता है। नेक्स्ट आता है उत्सव सीजेड गोल्ड ज्वेल्स, एक N S E S M issue है जो एक सौ दस रुपये के प्राइस बैंड के साथ आया है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है, 69.5 करोड़ का इशू का साइज है। थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से सेकेंड अगस्त तक दोस्तों ये इशू ओपन रहेगा। नेक्स्ट आता है सात लोकार सिनर्जीज, एक और N S E S M E issue जो वन फोर्टी रुपीज़ के प्राइस बैंड के साथ आया है। 92 का प्राइस बैंड ग्रे मार्केट है, ऑलमोस्ट 65% का प्रीमियम है, 92 करोड़ का इशू का साइज है। सो जितना ग्रे मार्केट है उतना ही दोस्तों इशू का साइज भी है। बाकी 30 जुलाई से ये एक्शन में रहेगा, यानी कल से 1 अगस्त तक एक्शन में रहने जा रहा है।
नेक्स्ट आता है, बाकी देखिए ये इशू भी बढ़िया कर सकता है बल्क कॉप, क्योंकि करीबन 81% का प्रीमियम दिख रहा है। सो let's see, तीस जुलाई से ओपन होगा, एक अगस्त तक ओपन रहेगा, बीस करोड़ का इशू का साइज है। नेक्स्ट आता है राजपुताना इंडस्ट्रीज, एक N S E S M issue है जो थर्टी एट रुपीज़ के प्राइस बैंड के साथ आया है, ऑलमोस्ट हंड्रेड एंड थर्टीन परसेंट का करंट प्रीमियम चल रहा है। बाकी तीस जुलाई से ये भी ओपन होगा, एक अगस्त तक ओपन रहेगा। अपने आप में आपको समझना पड़ेगा, जो आपको ने कल भी बताया था कि कोई भी इशू का ग्रे मार्केट अगर सौ परसेंट से ऊपर है, नब्बे परसेंट से ऊपर है, सौ भी नहीं नब्बे परसेंट से भी अगर ऊपर है, तो वो इशू नब्बे परसेंट से ज़्यादा लिस्ट हो ही नहीं सकता, because N S C B S E पे कैप है। काफ़ी लोगों ने पूछा कि फिर ग्रे मार्केट के ऊपर ट्रेड करती है, तो कि ग्रे मार्केट में एक्टिविटी चलती है, राइट, तो वहाँ पर ट्रेड हो जाते हैं। बट अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंपल सी बात है, जहाँ पर नब्बे परसेंट ज़्यादा ग्रे मार्केट है, बहुत पॉसिबिलिटी है कि वो नाइन्टी परसेंट पर ही आपको लिस्ट होता हुआ दिखेगा, ये हम कह सकते हैं। तो राजपुताना इंडस्ट्रीज, जैसा मैंने कहा, ये इशू तीस जुलाई से ओपन होगा। नेक्स्ट आता है आशापुरा लॉजिस्टिक्स, एक N S C S M issue जो तीस जुलाई से एक अगस्त तक ओपन होने वाला है। हंड्रेड एंड फोर्टी फोर का प्राइस बैंड है, फिफ्टी फाइव का ग्रे मार्केट है, ऑलमोस्ट दोस्तों थर्टी नाइन परसेंट का प्रीमियम है, बाकी बावन करोड़ का इशू का साइज है। सो let's see कितना बड़ा ये कर पाता है, तीस से एक अगस्त तक ये भी एक्शन में रहेगा। नेक्स्ट आता है एकम ड्रग, जिसकी ग्रे मार्केट हम कह सकते हैं लगातार बढ़ती हुई दिख रही है। ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास करंटली ग्रे मार्केट चल रही है, जो अपने आप में एक अच्छी बात है। बट let's see होता क्या है यहाँ पर, किस कितना और देखिए ग्रे मार्केट बढ़ता हुआ दिखता है। जैसे मैंने कहा आज इसकी एंकर बुक तय करेगी कि किस तरीके से ये इशू को आ, हम देखेंगे, राइट। अच्छे नाम निकल कर आ गए तो अपने आप में दोस्तों इशू पे और चार चाँद लग सकते हैं, नो डाउट। बाकी जो सब्सक्रिप्शन रहेगा वो तो अपने आप में बहुत मैटर करता ही है। नेक्स्ट आता है किसी अपैरल्स, एक B S C S M issue है जिसकी ग्रे मार्केट कुछ भी नहीं है, ट्वेंटी वन का प्राइस बैंड है, five point five eight crore का इशू का साइज़ है। ये दोस्तों तीस जुलाई से ओपन हुआ होगा और एक अगस्त तक ओपन रहने जा रहा है। आज से दोस्तों इशू जो ओपन नहीं आज से नहीं, छब्बीस जुलाई से ओपन हो गया था ये, बाकी ये कल क्लोज होने वाला है। स्पिरिट स्टोन्स एक N S C S M issue है, एटी सेवन का प्राइस बैंड है और ऑलमोस्ट दोस्तों आप देख सकते हैं fifty eight point six two percent का प्रीमियम है, राइट। अभी तक नौ गुना के आसपास सब्सक्राइब भी हो चुका है। सो ये इशू दोस्तों कल याद रखिएगा बंद होने जा रहा है। नेक्स्ट आता है एस ए टेक सॉफ्टवेयर, एक N S C S M issue है जो बेसिकली तीस जुलाई को ये भी बंद होगा। फिफ्टी नाइन का प्राइस बैंड है और सेवेंटी फाइव का प्रीमियम है, यानी ऑलमोस्ट वन ट्वेंटी सेवन परसेंट का प्रीमियम करंटली चल रहा है। सिक्सटी वन टाइम्स के आसपास तक ये सब्सक्राइब भी हो चुका है। इशू का साइज याद रखिएगा ट्वेंटी थ्री करोड़ का है। नेक्स्ट आता है क्लिनिटेक लेबोरेटरी, एक B S C S M issue जिसकी कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है और इशू का size only five point seven eight crore का है, बट आज क्लोज होने वाला है और सब्सक्रिप्शन आप देख सकते हैं नो ग्रे मार्केट होने के बावजूद भी बाईस गुना अभी तक सब्सक्राइब हो चुका है। तो एक इंटरेस्टिंग सी बात यही कि देखिए बहुत बार इशू में कोई ग्रे मार्केट होने के बावजूद भी पैसा आ जाता है। नेक्स्ट आता है अपर मियाँ इंजीनियरिंग, एक N S C S M issue जो बेसिकली आज बंद होने वाला है। फिफ्टी सेवन परसेंट के प्रीमियम के साथ ट्रेड कर रहा है, फिफ्टी एट का प्राइस बैंड है और अभी तक दोस्तों नाइन्टी टाइम्स के आसपास ये इशू सब्सक्राइब हो चुका है। ट्रॉम इंडस्ट्रीज एक N S C S M issue जो भी दोस्तों आज बंद होने वाला है, करीबन हंड्रेड एंड थर्टी परसेंट के प्रीमियम के साथ अभी ट्रेड कर रहा है, बाकी two hundred and fifty two times के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। याद रखिएगा आज इस आईपीओ की क्लोजिंग है। नेक्स्ट आता है चेतना एजुकेशन, एक N S C S M issue जिसका अलॉटमेंट आज आने वाला है। Fifty point five nine percent का दोस्तों करंट प्रीमियम चल रहा है और हंड्रेड नाइन्टी सिक्स टाइम्स ये सब्सक्राइब हुआ था। बाकी आज अलॉटमेंट आ जाएगा तो देखते हैं किन लोगों को मिलता है। नेक्स्ट आता है मंगलम इंफ्रा, एक N S C S M issue जिसका भी अलॉटमेंट दोस्तों बेसिकली आज आने वाला है। नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री परसेंट का प्रीमियम चल रहा है, three hundred ninety four time subscribe भी हुआ। तो आज दोस्तों इस इशू का याद रखिएगा अलॉटमेंट है और इसकी लिस्टिंग है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को। VVIP Infratech एक B S C S M issue जिसकी लिस्टिंग कल होने वाली है। बाकी 131 परसेंट के प्रीमियम के साथ दोस्तों अभी आपको ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, बट जैसा मैंने कहा 90 परसेंट से ऊपर ये लिस्ट नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है वी एल इंफ्रा प्रोजेक्ट्स जिसकी भी लिस्टिंग कल होने वाली है, 142 परसेंट का इसका करंट प्रीमियम चल रहा है। बाकी आज कुछ लिस्टिंग्स हुई जिसमें RNFI services 84% के प्रीमियम के सामने दोस्तों 90% के प्रीमियम पर लिस्ट हुआ और ये आपको मैंने कहा था कि इसकी लिस्टिंग अच्छी होती हुई दिख सकती है। और स्टार टेलीवेंचर जो 3% का प्रीमियम चल रहा था 7% पर हमको लिस्ट होता हुआ दिखा। तो मोटा मोटी दोनों में आज हम कह सकते हैं एक्सपेक्टेशन से अबाव लिस्टिंग गेन हुआ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब करें। अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। Thank you friends watching this video.